तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि Amazon के ज़रिए किए गए किसी भी Order को cancel kaise kiya jata hai. तो दोस्तों अगर आपने Amazon एप्लीकेशन की मदद से किसी ऐसे प्रोडक्ट को ऑर्डर कर दिया है जिसकी आपको नीड नहीं है या फिर आपका वो प्रोडक्ट ऑफलाइन परचेस कर लिया गया है, तो ऐसे आप उस प्रोडक्ट को cancel कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में Amazon की एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका नीचे में कुछ ऑप्शन दिखाई पड़ रहे होंगे, जैसा कि है होम टाइप का, और उसी के बगल में एक ऑप्शन है अकाउंट टाइप का, आपका प्रोफाइल का आइकन शो यहाँ पे कर रहा होगा। आप इस प्रोफाइल वाला आइकन पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे ऊपर में कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है your orders का, जो कि सबसे ऊपर में है। सो आप इस your orders वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑर्डर, आपको कुछ ऑर्डर्स यहाँ पे दिखाई पड़ रहे पड़ रहे होंगे। सो आपको यहाँ पे जिस भी Order को cancel करना है, सो आप उस Order पे क्लिक कर दीजिए। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एक प्रोडक्ट है जो अराइव्ड ट्यूसडे करके इसमें दिखा रहा है, जो कि अभी डिस्पैच नहीं हुआ है। सो मैं यहाँ पे इस प्रोडक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ क्योंकि मुझे इसको cancel करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका जो भी Order था उससे रिलेटेड आपकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे शो कर रहे होंगे। तो आप यहाँ पे इसको अगर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑर्डर इन्फो के नीचे में दो ऑप्शन है। पहला है व्यू ऑर्डर डिटेल्स और उसी के जस्ट नीचे में एक ऑप्शन है cancel order, second option. So आप इस सेकेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए जो कि है cancel order. इस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको
एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा होगा जो कि आपके जो भी प्रोडक्ट आपने ऑर्डर किया उसके जस्ट नीचे में दिया गया है कैंसिलेशन रीजन, यानी कि यह अभी ऑप्शनल है। हो सकता है आपके केस में आपको यह करना ज़रूरी हो जाए, तो आप यहाँ पे कैंसिल रीज़न वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप जिस भी कारण से इस प्रोडक्ट को cancel कर रहे हैं वह रीज़न आप यहाँ पे एंटर कर दीजिए। चूँकि मेरे केस में यह ऑप्शनल है सो मैं इसको छोड़ देता हूँ। और इसके बाद इसके नीचे में
एक ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है कैंसिल चेक्ड आइटम्स, जो कि सबसे नीचे में है।
आप इस कैंसिल चेक्ड आइटम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए और इस तरह अब आप देख सकते हैं आपका जो भी Order था वह Order अब cancel हो चुका है। आप चाहे तो अपने Order सेक्शन में वापस जाके उस प्रोडक्ट की लिस्ट में देख सकते हैं कि आपका जो प्रोडक्ट है वो cancel हो जाएगा।
तो दोस्तों आपने देखा कितना आसान है Amazon से किए गए किसी भी प्रोडक्ट को cancel करना अगर आपने उसको ऑर्डर कर दिया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आप मेरे इस वीडियो को देख करके Amazon से ऑर्डर किए गए किसी भी प्रोडक्ट को cancel कर सकते हैं डिलीवरी से पहले।
तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियोज़ में।